अध़ फ्यूजा स्कार्च disci भाइत लूज एटले अध़ इसके लिए इसके लिए ऐप पॉई कि अगर हम सकार की बात करें हैं तो उसकार्च ज़रूर होते हैं लेकिन मारी स्कोपिक्वा भौती स्काष स्कार्च उतक होते हैं उसकी वज़ाई है कि हम जो जम्हेय वर भी कम साइस के होते हैं वो टाइटनियम के पंचेज होते हैं and third thing, उनकी जो एज़े होती है वो शाप होती है हम उसे फर पेशन में जो पंचेज होते हैं उनने चेंज कर देते हैं so that क्योंकि अगर वो पंचेज अगर शार्प नहीं रहेंगे, एजेज अगर ब्लंट हो जाएंगी तो जो स्कार बाद में आएगा वो थोड़ा सा ज्यादा कॉंस्पिकस आएगा इन सब चीजों की वज़े से जो स्कार आता है अगर हम पाच्छे महीने बाद देखेंगे तो आल्मोस्ट ना के बरावर होगा, बहुत ही पिंपॉइंट चोटेटी से स्कार होंगे, जो कि थोड़ा सा भी अगर बाल होता है तो बिलकुल विजिबल नहीं होगे एक जो चोटा सा डिसद्वांटेज हम FUT का मान सकते हैं, वो यह है कि बहुत ही पतला सा स्कार डोनर एरिया में रहता है, लेकिन वो स्कार भी आजकल हम उसको ट्राइकोफाइटिक टेकनीक से क्लोज करते हैं, तो उसके अंदर से भी बाल आ जाते हैं, कुछ महीनों बाद तो उसकार करीब-करीब ना के बराबर होता है, और आल्मोस्ट इन्विजिबल सा होता है।